केजरिवाल ने कल 10,000 रुपए का बेल बॉंड भरने से इंकार कर दिया था आज उनी की पार्टी के योगेंद यादव ने 5,000 रुपए का बॉंड भर कर जमानत ले ली सवाल उठा कि क्या केजरिवाल करांतिकारी हैं और योगेंद यादव क्रिमिनल क्यों देंगे जब वो क्रिमिनल नहीं है पैसे देने का मतलब है कि उन्होंने एकसेप्ट कर लिए वो क्रिमिनल है आज सुबह तिहार में केजरिवाल से मिलकर बाहराई उनकी पत्मी ने ये दलीर दी थी इसके ठीक 4-5 घंटे बाद पार्टी नेता योगेंद रियादव ने 5000 का बांड भरकर जमानत ले ली ऐसे में सवाल उठा कि क्या केजरिवाल करांतिकारी हैं जिन्होंने पैसे भरकर जमानत नहीं ली और जेल चले गए जबकि योगेंद रियादव क्रिमिनल हैं क्योंकि उन्होंने पैसे भरकर जमानत ले ली और घर चले गए सुनिए इस पर योगेंद रियादव ने क्या सफाई भी दोनों बिलकुल अलग केस हैं जज ने कहा कि अरेस्ट जब हो चुका है अरेस्ट होने के बाद आपके पास दो ही विकल्ब हैं कानून में या तो आप परसनल बॉंड पे रिलीज हो या आप शूरिटी पे रिलीज हो जबकि अरविंद केजरिवाल के केस में चुकि वो समन का केस था उसमें तीन बार पहले एक दूसरा रूट यूज हो चुका था जो की था एक रिटन अंडर्टेकिंग का तो हम हैं दरसल आमा आदमी पार्टी के आंदोलन की इस बार हवा निकल गई सबने इसे ड्रामा करार दिया जनता ने केजरिवाल की तरफ मुड़कर भी नहीं देखा नतीचा ये हुआ कि आंदोलन बापस लेना पड़ा आशिश सिनहा दिल्ली इंडिया निउस